नमस्ते दोस्तों, Health Digital में आपका स्वागत है आज हम Periods के दौरान होने वाली कमजोरियों को दूर करने के लिए कुछ आसान घरेलू उपायों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में हम आपको कुछ टिप्स देंगे जो आपको Periods के दौरान उरजावान और स्वस्थ रखेंगे तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा जरूर सुने दोस्तों सबसे पहला उपाय है कि आप Periods के दौरान अपने आहार में पौश्टिक आहार को शामिल करें पोशन और पोशक तत्वों से भरपूर भोजन लेना बहुत जरूरी है हरी सबजिया, फल, दूद और अनाज आपको आवश्यक पोशन प्रदान करेंगे दूसरा उपाय यह है कि ताजा पानी पिए क्योंकि Periods के दौरान शरीर से ज्यादा पानी निकल जाता है इसलिए आपको पूरे दिन खूब सारा पानी पीना चाहिए यह आपके शरीर को Hydrated रखेगा और आपको कमजोरी से बचाएगा तीसरा उपाय आपको काफी राहत देगा इसके लिए आप अदरक और लहसुन का सेवन करें क्योंकि यह पॉस्टिक होते हैं अदरक और लहसुन के रस का सेवन भी कमजोरी दूर करने में मदद करता है पोशक के ये तत्व आपके शरीर को मजबूत बनाने में मदद करते हैं चौथा उपाय आपकी जीवन शैली से जुड़ा है जो है योग और व्यायाम योग आसन और व्यायाम भी बहुत जरूरी है पीरियट्स के दौरान कुछ आसान योगासन भी किये जा सकते हैं जो शरीर को आराम देते हैं और तनाव कम करते हैं जैसे बटर अफ लाइपोज, मलासन, इत्यादी, कई महिलाओं को यह समस्या रहती है कि खून की कमी को कैसे दूर किया जाए उनके लिए यह पांचवा उपाए है पीरियट्स के दौरान खून की कमी होने की संभावना रहती है इसके लिए चुकंदर, पालक, अंजीर, जैसे खाद्य पदार्थों का सेवन फायदेमंद हो सकता है इसमें चुकंदर का जूस बहुत फायदेमंद होता है तो दोस्तों, इन सिंपल घरेलू उपायों को अपना कर आप अपने पीरियट्स के दौरान की कमजोरी को दूर कर सकते हैं हमेशा याद रखे कि किसी भी उपाय या नुस्खे का इस्तिमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह जरूर करे यदि पास्ट में आपको उस उपाय से कोई परेशानी रही हो तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो लाइक करे, शेयर करे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट इंफॉर्मिटिव वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद